भारत में कोरोना वायरस की दूसरी लहर चल रही है। इसी के साथ साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अफवाहों और फेक न्यूज़ की भी लहर चल रही है। अफवाह और फेक न्यूज़ भरे मैसेज आप और हम दिन भर तमाम देखते हैं। और अगर आप अफवाह और ये भ्रम वाले मैसेज बिना जांचे लोगों को फॉरवर्ड कर रहे हैं तो रुक जाइए। इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर अगर आप अगर अफवाह फैलाएंगे सोशल मीडिया के ज़रिए या किसी और माध्यम से, अगर आप अफवाह फैलाते हैं या फिर फेक न्यूज़ फैलाते हैं तो कौन सी विधिक कार्रवाई यानी कि लीगल एक्शन है जो लीगल अथॉरिटीज़ आपके अगेंस्ट में ले सकती हैं और आप एक बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगे जाने अनजाने। अगर आप अफवाह फैलाते हैं, अगर आप फेक न्यूज़ फैला रहे हैं तो आईपीसी यानी कि इंडियन पीनल कोड की धारा 505 के तहत पुलिस आपको गिरफ्तार करेगी। इसके बाद सज़ा इसमें क्या होगी इसके बारे में बात करते हैं। आपको तीन साल के लिए जेल हो सकती है। इसी के साथ साथ आपको जुर्माना भी देना पड़ सकता है। या तो आपको सज़ा हो जाएगी, या तो आपको जुर्माना देना होगा, या फिर आपको दोनों चीज़ें आपके साथ हो जाएंगी। आपको जेल भी जाना पड़ेगा और आपको जुर्माना भी देना पड़ेगा। तो अभी से आप सजग हो जाइए, अभी से आप इस बात को गांठ बांध लीजिए कि कोई भी फॉरवर्डेड मैसेज जिसमें अफवाह भरी चीज़ें हो या फेक न्यूज़ हो, उसको एक बार प्लीज़ आप जांच लीजिए। ऐसे ही नहीं कि आपके पास रिसीव हुआ और आपने दूसरे को भेज दिया, ये काम बिल्कुल मत करिए। इस तरह से अगर आप करेंगे तो आप एक बड़ी समस्या में जाने अनजाने फंस जाएंगे और उसके बाद आपको बड़ा पछतावा होगा कि आखिर हमने उस मैसेज को रेक्टिफाई क्यों नहीं किया। भावनाओं में आकर के या फिर किसी और तरीके से, किसी और माइंडसेट पे आकर के, किसी और सोच के बहाव में आकर के हमने उस मैसेज को क्यों फॉरवर्ड कर दिया। आज का वीडियो बनाने का उद्देश्य यही था कि आप फेक न्यूज़ से बचकर रहिए, आप जो अफवाह वाले मैसेज हैं उनसे बच के रहिए, ना फैलाइए और ना लोगों को फैलाने दीजिए। वैक्सीन लगवाइए, मास्क लगाइए, अपने आप को सुरक्षित रखिए, परिवार के सभी लोगों को सुरक्षित रखिए, अपना खूब सारा ध्यान रखिए। मेरे साथ आप इंस्टाग्राम पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। मेरा नाम अनुराग तिवारी है और मेरा इंस्टाग्राम हैंडल नेम जनाब अनुराग तिवारी है। आप वहाँ पर भी मुझसे जुड़ सकते हैं।